इसके समझ शिक्षामित्र भाईयों मेहनों, मैं उमा देवी, आम शिचक शिक्षामित्र एसोसियेशन के अध्याच, मैं काफी दिनों से विसंगतियां तो देख रही हूँ, मात्र एक मोड के लिए इन विसंगतियों को मैं खून का घूट पी कर बरदास कर रही हूँ, समय और हालात से समझोता करना मेरे से बढ़ियां क्या कोई सीखेगा, मैंने तो हर मोड पर शिक्षामित्र परिवार के हीत के लिए अपने को कुर्बान किया, मेरी कुर्बानी भुनाने के लिए उत्तर प्रदेश में इतने चाटुकार नेता खड़े है, जो खुद शिक्षामित्र भाई बहनों को नाना प्रकार की आडियो, वीडियो, पोस्ट डाल डाल करके बरगल आ रहे हैं, हकीकत कड़वी सच्चाई जो है, उसको बया करने में जितने चाटुकार नेता हैं, सभी को सर्मा रहे हैं, अरे खुल के बोलो ना, कि बहनों का त्याग आज रंग ला रहा है, बहनों का समरपन आज सभी के जीवन की नईया बन रही है, बहनों का योगदान आज सभी को र पंद होगी, इसमें दो राय नहीं, क्योंकि उमा देवी लोहे के तरह तपी है, और सोने के तरह चमकी है, सुन लेना ध्यान से, तुमारे धूमिल करने से, तुमारे पीट पीछे सिकायत करने से, तुमारे फरजी कमेंटर लिखने से, और तुमारे बढ़ बोले पन से, उम जितने भी आये सब खेले अलग अलग रंग से सब का एक अलग रंग रहा फिर भी मैंने सभी को समेटा समेटने के पस्चात जहां विसंगतिया रही मैंने कड़ा डिसीजन लिया जहां परिस्थितिया रही वहां मैंने उनको समझाने की कोशिस की लेकिन जब अपने खेल में वो पास नहीं हुए तो वो वहां से 921 हुए अब जिन लोगों ने 921 कर लिया अपने आपको आने के लिए वो बेताब हैं लेकिन वो आए किस मूँ से क्या मेरे सामने कहेंगे किन बातों को कहेंगे अरे वाकई इमानदार हो करमत हो तो पूरे मंच पर पोस्ट डालो जिस पो को कमी ठहरा रहे थे जिस पोस्ट से तुम मुझे गुनागा ठहरा रहे थे उन पोस्टों को डालो नाम सुन लीजे अनिल विक्रम सिंग फरुखाबास से सो कमियों के बाद आज 75 लोगों से गिड़ गिड़ा रहे और भी कई भाई वेन हैं जो सामने आने में कत्रा रहे है मुझे कहने में हरस है कि कम से कम उमा देवी की बागडोर सत्य के साथ चली और आगे चलती रहेगी कुछ चाटुकार है जो तरह के तरह के रंग बदल रहे हैं रंग बदलना सिक्षा मित्र परिवार की एहम भूमिका हो चुकी है अपने अपनी ढपली अपना अपना राग सब बजाने को तयार है लेकि मेरा उद्देश है हाइप और कमेटी जबकि सिच्छा मंतरी जी स्वतह बयान दिये उस बयान को इग्नोर कर रहे हैं सारे के सारे चाटुकार उन्हें सर्म आ रही है हाइप और कमेटी का नाम लेने में क्योंकि हाइप और कमेटी उमा देवी क सम्मान में बनी और जितने वहाँ आए सब चार दिन में गायब हो गए कोई वहाँ रुका नहीं उमादेवी अकेले तपती रही और जो दो चार करमट भाई बहन थे वो सुबाय आवे चार बजे तक रहे और गायब हो जाए कोई वहाँ समय अगर पुर्ण रूप से दिया हो तो उस पिपलेस्वर महादेव को सौगंद खा करके कह दे कि हाँ उसने बारहो महीना रात और दी नीको गाडन में काटा हो अगर इस बात को साक्षी मानना हो तो प्रसासन ये लायू मीडिया हमेसा मुझे ला करके खड़ा करके बयान लेती थी और मैं बयान 24 घंटा देती थी क्यों मातर इसलिए कि मेरे भाई बहनों को सच्चाई पता चले और रही बात बात समझने ना समझने की प्रसासनिक तोर पर मैं एक बात बहुत कड़वे भाव में कहूंगी कि कि किसी नेता की सुनवाई नहीं है ध्यान से आम शिक्षामित्र सुन ले किसी भी नेता के बहकावे में आम शिक्षामित्र भाई बहन ना आवे जो आएगा सामने करवा सच उसको स्विकार करिएगा इसलिए कह रही हूं कि कुछ भाई बहनों के प्रस्न मेरे पास आते हैं कि दीदी ये हो रहा है वो हो रहा है जी नहीं अभी किसी ने आँखों से नहीं देखा है क सत्तिता सुन लीजे मेरा एक लाइन का आप लोगों से आगर है कि जो मिल रहा है वो आप लोग अभी खुसी-खुसी लीजे जितने दिन नोकरी रहेगी सत्ता में जो भी पार्टी बैठेगी मांगने का काम उमदे भी करेगी और सासन से हक है हमारा कि जो भी सरकारी कर्मचार है जो भी सत्ता में बैठती है सरकार उससे मांगता है और रही बात विसम परिस्थितियों की तो सब के चेहरे मैंने देखे विसम परिस्थितियों में कोई माई का लाल नहीं था जो अगवानी करके खड़ा हो जाए और कोई कहतो दे बला कि उसको परमिसन मिली थी धर्णा मैदान और बाकी तो फिर बाद में सबने अपनी ढफली बजाना शुरू की विचार करिए उमा देभी के पास जो कोई आया चार दिन रहा उसने अपने अपने कारगुजारी अपने तरीके से की और अपने अपने घर को चलता बना पूरे साल कौन रहा किसकी सेवा निलंब मात्र इसलिए कि शिक्षामित्र हित्मे सारे काम हो जाए और सुन लीजिए मैंने जब निसुल कधर न चलाया मेरे पीट पीछे लोगों ने खूब लूटे मुझे बाद में पता चला कापी कुछ भाई बेहनों ने बताया मुझे मैंने का जब मैंने मना किया था तो आपने क जी ओ, उबता रहा हो, मैं नियापूर्वक चल रही हूँ, तुम्हारे पास खुद की अकल नहीं है अपने अकल को बढ़ाओ, अगर अकल नहीं है तो सांती से रहना सीखो, रही बात, जहां नियम होता है, वहां किसी के मूँख की नहीं चलती है, किसी का चेहरा नहीं जाता है उमा देवी ने जो किया है नया संगत किया है उत्तर प्रदेश का कोई भाइबन खड़ा हो करके कह दे कि उमा देवी को उन्होंने मुकदमे करने का पैसा दिया है उन्होंने वकील खड़ा करने का पैसा दिया है आपने जो दिया उनमें से ध्यान से सुनिये कुछ भ कुछ भाई बैनों ने 500 रुपए दिये कुछ ने 1000 रुपए दिया कुछ ने कुछ ने कमतलब समझे नहीं नहीं में साड़े 3000 लोग गो मैंने निसूल के याची बनाया और सुनिये सच्चाई आज खून के घूट पी करके ही मैं बोल रही हूं इस चीज को सुनते सुनते मेरे भी कान पक गए जो मुझे चेक दे करके गए उनकी चेके बाउंस हो गई कुछ जो मुझे आये सामना करने उन्होंने हाथ पर जोड़ लिया कि बैन जी मैं असहाय हूं फिर भी मैंने सभी का अपना समझ करके उनके परिस्थितियों से मैंने काम को आगे बढ़ाया और मैं के लिए रोक लिया और बाद में मैंने अनुना भी नहीं किया कि मैं आप तक पहुचाओंगी जरूर वो तैयार हो गए और सुनिए कड़वी सच्चाई जोलब होक रहे ये गलत हुआ है वो गलत हुआ है अरे एक दिन अव तुम्हारा अपना खुद का घर चला के देखो यारो अपने आप समझ में आ जाएगा कि उमा देवी ने एक साल कैसे परिवार चलाया कितने कड़वे सच्चाईयों को उमा देवी ने जहर को पी लिया कितने नालाइकी कर्मों को उमा देवी ने मा के समान अपना हिट समझ करके परिवार का हिट समझ करके उसको सांती मैंने पहरा छुरा जो चलता है सर पे सहर स्विकार किया, बाद में काफी डोंग रचते गए लोग, डोंग अपना अपना बंद करो, अपने अपने घर को सांती से रहो, सम्मान मिलने दो, उसके बाद नेतागीरी तुम अपने घर से सुरू करना, अपने पैसे से सुरू करना क्योंकि उमा देवी अपने पैसे से नेतागीरी नहीं कीती, सम्मान बचाने के हित में उतरी है 20 साल से, और सुनो, अगर उमा देवी को नेता बनना होता, तो ना गाजी इमाम अला नेता बनता, सुनो ध्यान से, ना जितने चाटुकार बाद में हुए वो नेता बनते, और जितने आज भोकर है वो भी नेता नहीं बनते, उमा देवी ने हमेसा सिक्षामित्र हित में उतर कर काम किया है, उमा देवी के कर्मों पर अगर कोई यकीन ना करे, तो सुन लो, तुमें सायद परमात्मा भी कभी माफ नहीं करेंगे, क्योंकि मैंने इतना खून का घूट प करते हो, तो मैं जैसे अन्य नेताओं के स्वार्त को उजागर के हूँ, और करते देर नहीं लगाँगी, अब आये सुनिये एक और कड़वी सच्चाई, जिस लोगों की माननिय माननिय कहकर के उपादी दी जा रही है, उन माननियों की बाद सुनिये, यही सत्यम दूबे, दिसंबर महीने में यह आया लड़का, इसको मैंने सम्मान एक बेटे के तरह दिया, इसने मुहां की गतविदियों पे कहीं मीडिया से लड़ जाए, कहीं आम सिक्षा मित्र भाईवेनों से लड़ जाए, और कहीं डेरों भी संगतिया पाल ले, और सुनिये, इसने मेरे खि दिखा है, सासन ने मुझे बरी किया, आप विचार करिए, कि क्या एलो कितनी सत्यता के साथ मेरे साथ चल सकते हैं, या शिक्षा मित्र हित में उतर कर चल सकते हैं, दूसरा प्रमोध मड़ी को ले लिजे, प्रमोध मड़ी ना बाल गुटवाया है, ना जन्यों का त्याप क सबल्गान कीबात है, हाइप और कमेटी में, उमा अधिवी की देन थी, हाइप और कमेटी तक लेकर सबको पहुछी, खुद विचार करिए, जो सीधे बोल नहीं पा रहा है, जो निकल घर से चल नहीं पा रहा है, जिन्नों ने अर्थियों को कंदा नहीं लगाया, जिन्नो ने त्याग नहीं किया आज उनकी गुडगान चार दिन के आने वालों के गुडगान और जिन्हों ने अपना सर्वसुने च्छावर किया कहने में आप लोगों को कहीं भी भगवान अगर बैठे हो तो सत्यता के साथ चलिए वरना मैं उजागर करते देर नहीं लगाऊंगे मातर शिक्षा मित्र हित के लिए बरदास कर रही हूं कि जिस दिन इनका भला होगा जिस दिन मैं सम्मान दिला लूंगी उस दिन मैं सर्वे सर्वा एक-एक सक्चाईयों को खुले मंच पर बताऊंगी मैंने ये बात कई बार कही है वीडियो में आडियो में और आज फीर कह रही हूँ कि हाँ जितनों ने मेरे साथ गडदारी की है मैं खुले मंच पर वताऊंगे क्विन हो मैं वो बहन हूँ वो बेटी हूँ वो पत्नी हूँ जो संजीद गी के साथ अपने परिवार से ले करके समाज तक की कडूं को झोड़ती हूँ मैं उन मैं से नहीं हूँ कि मैदान से मूँ फेर करके भाग ले अपने स्वार्थ में मैं हमेशा सामना कड़वी सच्चाईयों का की हूँ और सुनो जितंदर साही तुम्हारे लिए तुम महीं कहते थे कि अरे इकोगाडेज में तो कुम्भ का मेला लगा है अरे गड़दार कभी तुमने परिस्थितियों को याद किया कि जिस बहन के पैर छुए बिना तुम कभी शासन में नहीं पहुचा जिस बहन ने तेरे सर पे हाथ नहीं पहरा तब तक तू एक रुपिये की मदद नहीं की तब तक तू कहीं बाहर नहीं निकल पाया अपने दिन को भूल गया अपने समय को भूल गया अपने बोली हुए बातों को गिर्गेट की तरह रंग बदल करके दरकिनार कर दिया उन बहनों को इत्याग और तपस्या को भूनाने की कोशिस न करना फरजी तरीके से तुम नेता बनोगे उमादेवी पहले भी तुम्हारा विरोत की ये ख्याल करना तुम तुम्हें डेट नहीं यादो तुलो मैं बता दे रही हूँ 24 जनवरी 2010 जब मैं तुम्हें मना की कि तुम्हारी गल्ट्ना अब सर से बाहर हो रही है और तुमने अपने जोस में होस खोया और तुम्हारा आदर्स कहां बदल गया तुम्हें अच्छे से पता है क्योंकि तब उमादेवी त्याक पत्र दे कर तुम्हें चल दी और सुनो ध्यान से जितने बोर बोले और बन रहे हैं उनकी भी करतूते ध्यान से सुनो उमादेवी वो कोई नूर थी जो इको गाडन में प्रिसासन 24 घंटा नजर रखता था यह लाई उपर 24 घंटा नजर रखता था और सुनो गुप्तचर विभाग भी 24 घंटा नजर रखता है मेरे उपर उंगली उठाने वालो अपने उंगलियों को अपने तरफ कर लेना अपने कर्टूतों को अपने तरफ देखना कि उमादेवी ने जो किया है साय तुम्हें जीवन भरी स्वर माप नहीं करेंगे अगर मेरे साथ तुम गद्दारी फिर से सुरू कर रहे हो तो मुझे किसी का छलावा, किसी का ढोग, पसंद नहीं है क्योंकि मैं गलत किसी को कभी लिखती ही नहीं हूँ किसी को नहीं लिखती हूँ, ना बोलना पसंद करती हूँ क्योंकि मैं समझती हूँ कि ये मेरा परिवार है इनको समझा दो अगर ना समझी है तो अगर ये समझ लेते हैं तो अच्छी बात और नहीं समझते हैं तो इनका कर्म इनके साथ जाएगा मेरा क्या ले जाओगे और सुनिए आम शिक्षा मित्र भाई बेहनों के लिए एक संदेश किसी के बातों में ना आए अनरगल पोश्टे चल रही है किसी भी पोश्ट पे विश्वास न करे सासन प्रसासन से जो घोस्डा होती है उसको मानिए कि वो आपके लिए हुई है